स्वागत है आपका कला मंत्र सीरीज में अगर आप चैनल पर नए हैं और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे वीडियो को लाइक कर दीजे और सेयर भी करते रहे हैं तो कला मंत्र सीरीज की आज ये कला मंत्र सीरीज का अरिये 42 सेट है इसके पहले 41 वीडियो चैनल पर अप्लोड हो चुकी हैं तो अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो जाके उनको जरूर देखिए जादा नहीं रोज रोज ये सौट वीडियो होती है पांच से जादा 10 मिट की तो आप इसको जरूर रेगुलर देखिए क्योंकि जब आप किसी चीज को रेगुलर करते हैं उसकी बात सबसे अलग होती है आप 125 क्वेशन का कर लेंगे उसकी बात अलग होगी मगर धीरे धीरे रेगुलर चलना तो कच्छुए की चाल की तरस से कच्छु कहानी जो आप सुनते आ रहे हैं वही कहानी यहां पर भी आप इंप्लिमेंट कर सकते हैं और रोज 10 प्रस्न बहुत ज़्यादा टाइम आपको नहीं देना है तो इस वीडियो को जरूर रेगुलर देखा करिए भले आपको नहीं समझ मेरा मत मत लाइक करिया आपको दिकत ह और यह परिशान नहीं सब्सक्राइब करिया आपको लग रहा है कि आप कुछ बहुत कुछ दे दे रहा है हमको तो मत करिये मत करिये लाइक सब्सक्राइब लेकिन रोज कम से कम अगर कोई इतनी मेहनत कर रहा है तो कम से कम उसको रेगुलर देखिए ठीक है कब कौन सा प्र रूटीन में इस चीज़ को बनाईए अगर आप पढ़ते हैं और कुछ करते हैं आपका किसी तरह से रूटीन बना हुए तो बहुत अच्छी बात है लेकिन यहां पर जो प्रशन होते हैं आपके बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं या तो परिक्षा में आये हुए होते हैं य 1969 में, 1965 में, 1960 में या 1954 में तो शाहित अकादमी के स्थापना कभ हुई थी तो 1954 में होई थी आज का हमारा दूसरा प्रशन है सुकृती आर्ट गैलरी स्थित है सुकृती आर्ट गैलरी कहां है तमिलनाडू में एहांदबाद में मुंबई में या जैपुर राजस्थान में तो सुकृती आर्ट गैलरी हो जाएगी जैपुर राजस्थान में एक गैलरी से और एक अकादमी से दो प्रशना आर्ट की सीरीज का हमारा दीसरा प्रशन है हुआ है कहां से होता है हुआ है। रूपलेखा पत्रिका का प्रकाशन कुलकता से मुंबई से दिल्डी से या गुच्राज से तो रूपलेखा का पत्रिका का प्रकाशन कहां से होता था देली से होता था आज की सीरीज का हमारा चौथा प्रस्न है इन में कौन असंबद है मनसूर, मनोहर, बेजाद या मिस्किन तो इसमें से आपके जो बेजाद हैं वो असंबत हो जाएंगे क्योंकि मनसूर, मनुहर, मिस्किन ये तीनों आपके जागिर की काल से समन्दित हो जाएंगे और बेजाद पावर के समयम डोग पढ़ते हैं पावर ने बेजाद की प्रसंसा की थी देखते हैं आज की सीरीच का हमारा पाँचवा प्रशन निन्द में से परदाज एक प्रसित तक निंकी है राजस्थान से समंदित है गड़वाल से समंदित है पंजाब से समंदित है या मुगल से तो परदाज चाया प्रकास जो है प्रस्न संक्याच 6 है समराच जहांगीर का प्रिये चित्रकार कौन था बसावन, मनोहर, मनसूर या अबुलहसन तो समराच जहांगीर का प्रिये चित्रकार अबुलहसन हो जाएगा और बसावन, अकबर का प्रिये चित्रकार अक्बर के समय का है और अक्बर का प्रीय चित्र का बसावन था और जहांगिर का अबुलहसन आज की सीरीज का हमारा साथवा प्रस्थन है कुलूस कुल का सबसे पुराना नाम क्या है कुलंत पीट, मेदबाट, पूंदी, एबी, दोनो तो आपको बताना है कि कुलूस कुल का सबसे पुराना नाम क्या है तो कुलूस कुल का सबसे पुराना नाम हो जाएगा कुलंत पीट आज की सीरीज का हमारा आठवा प्रस्थन है आप सब के सामने स्क्रीन पे जैदेव द्वारा रचित कीत गोविंद से मुख्यता कौन से चित्रकार प्रेरित रहे हैं किस सैली के चित्रकार जैदेव द्वारा रचित कीत गोविंद से मुख्य रूप से प्रेरित रहे हैं बंगाल सैली, कांगडा सैली, कंपनी सैली या पटना सैली तो कांगडा सैली के चित्रकार मुख्य रूप से गीत गोविंद से प्रेडित रहे हैं और गीत गोविंद को किस ने लिखा है तो जैदेव ने लिखा है ये भी याद रखिएगा आज की सीरीज का हमारा नवा प्रस्न है राग गार्डेन किस सहर में स्थित है बेंगलेडू जैपूर चंडीगड या हैदरबाद तो जो राग कार्डेन है वो चंडीगड में है इसके वास्तुकार कौन थे अगर आपको पता है तो कमेंट मॉक्स में जरूर कमेंट करिए जो भी प्रस्न पूछते हैं अगर आप से ये इस कला मंतर सीरीज के टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और वो उस प्रस्न स कहां सते थे नई दिली में कोलकता में वारार्जी में या आगरा में तो रवींद्र भवन आठ गैलरी जो है दिली में सते थे तो ये थे आज किसी रीज के दस प्रस्न धन्यवाद